आपके पास ओपो कंपनी का कोई भी स्मार्टफोन हो चाहे आपने उसमें फिंगर पिंगर पिंट लॉक लगाया हो अगर आप बार बार इस तरीके से लॉक लगा के ठक गए हैं और वो खुल नहीं रहा है चाहे आपने कोई साभी पिंट पासवर्ट पैटन लगाया हो उसको 100% इस वीडियो के माधियम से घर बैठे अनलॉक कर सकते हैं और आपका कोई डेटा भी डिलीट नहीं होगा जिया दोस्तों सबसे इंपोर्टन चीज कि आपका कोई डेटा डिलीट नहीं होगा तो इसको कै कैसे किया जाता है कि आप प्रोसेस से सब कुछ बताएंगे लिए उससे पहले सब्सक्राइब करना मत भूलीगा क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहते हैं तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं क्या है यह प्रोसेस और किस तरीके से आप घर बैठे अपन अपने फोन में धून ना है emergency call या फिर emergency sos नीचे ओपर नीचे कौर्नर कहीं पर भी option हो सकता है आपको इस option को open कर लेना है डालरफट ओपन हो जाएगा और डालरफट ओपन नहीं होता है तो यह गूल option आयगा वहां से डालरफट को आप open कर सकते हैं अब यहां पर आपको star is 812 और hedge को जैसे इंटर किया आपका phone automatic अगर lock screen में जा रहा है तो यह आपके लिए अच्छी बात नहीं है जैसे कि मेरे phone के साथ हो रहा है यह phone fully FRP locked है लेकिन अगर आप star is 812 और hedge को इंटर करते हैं और आपका phone में कोई response नहीं होता है यानि कि आपका phone fully FRP locked नहीं है 100% chance से phone क unlock होने के लेकिन इस तरीके के phone 99% chance नहीं होते हैं ठीक है देखेंगे हम live आपके सामने जो भी करेंगे सब process करके दिखाएंगे कि इस तरीके से phone unlock होता है या फिर नहीं होता है सब कुछ आपके सामने होगा ठीक है अब देखें यहाँ पर हम वापस से emergency call पर जाके आप star is double nine star is double nine और hedge को इस तरीके से open कर दीजिए यहाँ पर आपके सामने एक page open होगा engineer mode या फिर emergency SOS यह page automatic आपके सामने आजाएगा अब जैसे ही यह page open होता है आपको यहाँ पर सबसे पहला जो काम करना है वो है यहाँ पर software version में जाना software version में जाएंगे और सबसे नीचे में आप दे नीचे में factory version का option आपको दीख रहा है इस पर आपको 6-7 बार इस तरीके से tap करना है जिससे हमारे जितने भी settings है सब वो factory setting में चल जाएंगे अभी यहाँ पर कोई भी reset या फिर कोई भी password patent कुछ भी यहाँ पर erase अभी नहीं हुआ है back करेंगे back करते ही यहाँ पर आपको ढू आपको यहाँ पर ढूबना है sensor self test calibration का option आपको देख रहे हैं अब आपको इसी sensor वाले option पर tap करते हैं अब देखे हमारे phone में 3 sensor है आपके phone में 3 भी हो सकते हैं 2 भी हो सकते हैं एक तो बिल्कुल भी नहीं होता है minimum जो है यहाँ पर 2 होता है maximum 5-6-7 हो सकता है तो सभी को आप इ एक sensor भी आपका अगर काम कर रहा हो एक sensor भी अगर आपका pass हो जाता है तो आप 100% phone को unlock करता है लेकिन अगर सारा sensor आपको fail हो जा रहा है तो क्या करेंगे यहाँ पर इस तरीके से tap करेंगे वापस से try करेंगे 3-4 बार 5 बार इसको try करेंगे नहीं होता है phone को reset कर दीजिए और फिर से इसको try करेंगे अब दीखेंगे यहाँ पर क्या करने है इस option से back जाने के बाद यहाँ पर एक option दिखाए देगा others का जो कि सबसे last वाला option है others का यहाँ पर इसके नीचे reset का option है आप इसको reset माल दीजिए अब इसको reset करने से आपका ना तो data delete होगा ना ही कुछ delete होगा और यह यहाँ पर pass भी होना चाहिए ठीक है same process आप कीजिए जैसा मैं आप बता रहा हूँ वैसे ही कीजिएगा तो 100% आप शक्सेस होगा ऐसा नहीं है ठीक ना एकदम 100% आपका phone unlock हो जाएगा अब जैसे ही यह pass होता है आपको यहाँ पर क्या करने है इस option से back चल जाना है य जैन देजे Google की आप में दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है यह comment करके बताएगी जब तक Google की आप करने ही दिखाएगा phone unlock नहीं होगा बैक करेंगे बैक करते ही यहाँ पर read write वाले option पर जाएगे cancel करेंगे और second time इसको यहाँ पर ok मत किजिएगा यह directly 123456 by default यह है इसको ok कर दीजिएगा जब भी यह wrong password दिखे इट मेंज कि आपका phone unlock हो चुका है आपको इस option से one two and देखिए phone यहाँ पे हमारा 100% unlock हो चुका है कोई भी pin password pattern की जिएग नहीं पड़े तो इसी तरीकी की वीडियो हम लाते रहते हैं अगर आपके phone unlock हुआ या नहीं हुआ कुछ भी दिक्कत मुझे ब फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो में सब्सक्राइब जरू तीजिएगा थैंक्स वाचिंग